एक जर्मन मनोवैज्ञानिक था हरमन एबिंगहाउस। उसने शोध करी भूलने पर। उसने 2300 अनाप शनाप शब्दों की लिस्ट बनाई, जैसे D A X DAX Y A T yat, इस किस्म के अनाप शनाप शब्दों की जिनका कोई मतलब नहीं था, उसने इनकी लिस्ट बनाई। वो इनको याद करता था, इन शब्दों को याद करता था और फिर देखता था कि वो कितने समय बाद इनको भूल जाता है। एबिंगहाउस की इस शोध का एक जो बहुत महत्वपूर्ण जो इससे बात निकल कर आई, उसको कहते हैं forgetting curve. एबिंगहाउस के अनुसार आप जो नया सीखते हैं वो आप सबसे ज़्यादा भूल जाते हैं 20 मिनट के अंदर अंदर, और उसके बाद एक घंटे बाद, और उसके 24 घंटे बाद। 24 घंटे बाद आपको जो कुछ भी याद रह जाता है वो फिर आपको एक लंबे अरसे तक लगभग उतना याद रहता है। इस forgetting curve को ध्यान में रखते हुए कि आप 20 मिनट बाद, एक घंटे बाद और 24 घंटे बाद सबसे ज़्यादा भूलते हैं, अगर आप कुछ नया सीखते हैं और उसको आप 24 घंटे के अंदर अंदर दोहरा लेते हैं तो वो जो जो भी आपने नई चीज़ सीखी उसके जो भी न्यूरल कनेक्शंस, न्यूरल पाथवेज बने, अगर आप उसको 24 घंटे में दोहरा लेते हैं तो वो न्यूरल पाथवे जो है वो ज़्यादा सक्रिय हो जाता है, वो ज़्यादा सुदृढ़ हो जाता है। हमने देखा था कि कैसे सीखना जो है वो फायरिंग ऑफ न्यूरॉन्स कहलाता है। तो 24 घंटे के अंदर अंदर आप चीज़ किसी चीज़ को दोहरा लेते हैं तो आप उसको ज़्यादा लंबे अरसे तक याद रखते हैं। 24 घंटे के बाद अगर आप उसी चीज़ को 7 दिन बाद दोहरा लेते हैं और फिर 30 दिन बाद दोहरा लेते हैं, तब वो जो है उस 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 नए ज्ञान की जो एनकोडिंग है आपके मस्तिष्क में, वो फिर एक लंबे अरसे तक आप उसको याद रखते हैं। यही नहीं, अगर आपने किसी चीज़ को गहराई से समझा, रट कर नहीं, गहराई से किसी चीज़ को समझा, और हमने पिछले वीडियो में देखा कि गहरा गहराई से समझने का मतलब है कि आप अपने नए ज्ञान को पूर्व ज्ञान से उसके कनेक्शंस बना पाते हैं, और दूसरा जो आपने नया कुछ सीखा आप उसको किसी नवीन संदर्भ में उसका इस्तेमाल कर पाते हैं, तब आपकी वो समझ जो है वो गहरी होती है। तो अगर आपने किसी चीज़ को सीखते वक्त ही गहराई से सीखा, वो आप फिर ज़्यादा लंबे अरसे तक भूलते नहीं। इसी कारण जो है हम कहते हैं कि डिस्ट्रीब्यूटेड प्रैक्टिस, हमने एक और वीडियो में इस पे चर्चा करी थी कि डिस्ट्रीब्यूटेड प्रैक्टिस का क्या मतलब है कि एग्ज़ाम से एक हफ्ता, एक दिन या एक महीना पहले रटने से ज़्यादा अच्छा होता है कि आप निरंतर पूरे साल जो है सीखते रहें। यानी आप कुछ सीखें, उसके बाद आप उस उसी चीज़ को कुछ अरसे बाद वापस दोहराएं और फिर कुछ अरसे बाद फिर से वापस दोहराएं। अगर आप इस प्रक्रिया का को फॉलो करेंगे तो जो है आप ज़्यादा गहराई से भी सीखेंगे और आपको वो ज़्यादा लंबे अरसे तक याद भी रहेगा।
हमने पहले ये भी समझा था कि अगर आप किसी चीज़ को याद करके वर्णित कर सकते हैं, recall and describe what you have learned, तो उसको एक्सप्लिसिट लर्निंग कहते हैं। और हम यहाँ एक्सप्लिसिट लर्निंग पे ही ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं। अगर आप कुछ सीखते हैं, उसको आप ठीक से याद तो नहीं कर पाते, पर उसका इस्तेमाल कर पाते हैं। जैसे आपने कोई संगीत का वाद्य बजाना सीखा, आपको ठीक से याद तो नहीं है, पर आप उसको वापस बजा पाते हैं, तो इसको इम्प्लिसिट लर्निंग कहते हैं। हम यहाँ पर एक्सप्लिसिट लर्निंग की बात कर रहे हैं और एक्सप्लिसिट लर्निंग में क्या होता है कि जब आपकी इंद्रियाँ आपको कोई इनपुट देती हैं, आपके मस्तिष्क को कोई इनपुट देती हैं, तो वो सारी इनपुट सबसे पहले दिमाग का एक पार्ट है जिसको हिपोकैम्पस कहते हैं, उस हिपोकैम्पस में स्टोर होती है। हिपोकैम्पस को शॉर्ट टर्म मेमोरी भी कहते हैं। और फिर बाद में वो जानकारी जो है वो हिपोकैम्पस से आपके कॉर्टेक्स में, कॉर्टेक्स या कॉर्टिकल रीजन होता है, जो जब आपने कोई मस्तिष्क की कोई भी तस्वीर देखी होगी तो उसके ऊपर जो रिंकली जो पार्ट पार्ट है वो कॉर्टेक्स है। तो पहले हिपोकैम्पस में वो बात जाती है, फिर जो भी सेंसरी इनपुट है वो हिपोकैम्पस में जाता है पहले, और बाद में वो वापस एनकोड होता है ये जो कॉर्टिकल रीजन है इसके अलग-अलग इसके अलग-अलग रीजन्स में। तो ऐसा क्यों होता है? ऐसा क्यों होता है कि पहले जो सेंसरी इनपुट है वो आपके हिपोकैम्पस में जा रहा है और उसके बाद वो कॉर्टिकल रीजन्स में एनकोड हो रहा है, वो सीधा ही कॉर्टिकल रीजन में क्यों नहीं एनकोड होता? वो इसलिए नहीं होता क्योंकि अगर वो सीधा सेंसरी इनपुट सीधे कॉर्टिकल रीजन में एनकोड होगी तो फिर ये डर होता है कि एग्जिस्टिंग इंफॉर्मेशन ओवरराइड ना हो जाए। तो इसलिए प्रकृति ने ये ऐसा एक वो बनाया है कि हिपोकैम्पस में पहले बात जाती है और हिपोकैम्पस से बाद में कॉर्टिकल रीजन्स में एनकोडिंग होती है। इसको विज्ञान में स्टेबिलिटी प्लास्टिसिटी डिलेमा कहते हैं। जो हमारी शॉर्ट टर्म मेमोरी है वो तो सीमित है, पर जो हमारी लॉन्ग टर्म मेमोरी है वो उसकी कोई भी सीमा नहीं है, ऑलमोस्ट इनफाइनाइट है वो। इसीलिए आप जितना मर्जी सीखना चाहें आप सीख सकते हैं। ऐसा नहीं होगा कि आप नई चीज़ सीखेंगे तो किसी दिन आपकी मेमोरी फुल हो जाएगी, ऐसा नहीं होगा। एक बहुत इंटरेस्टिंग रिसर्च हुई थी जिसमें कुछ चूहे थे और उन उन चूहों को एक भूल भुलैया में डाला गया था और देख वो देखते वैज्ञानिक देख रहे थे कि वो उस भूल भुलैया को कैसे उससे निकलेंगे। और जब वो चूहे ऐसा कर रहे थे तो उनके मॉनिटरिंग, उनकी मस्तिष्क की मॉनिटरिंग चल रही थी और वैज्ञानिक देख रहे थे कि कौन से न्यूरॉन्स जो हैं वो फायर अप करते हैं। तो इसमें इंटरेस्टिंग ये हुआ कि जब रात को वो चूहे सोए तो वो मॉनिटरिंग जारी रही और वैज्ञानिकों ने देखा कि जब वो भूल भुलैया से निकल रहे थे चूहे, उस वक्त जो भी न्यूरल न्यूरॉन्स फायर कर रहे थे रात को सोते वक्त नींद में, वही न्यूरॉन्स, वही न्यूरल पैटर्न्स जो थे वो दोबारा फायर कर रहे थे।
इस शोध का क्या, ये शोध क्या दर्शाता है कि हम अपनी मेमोरी कंसोलिडेशन जो है वो सोते वक्त करते हैं, यानी जो भी हमारी नया हमने ज्ञान प्राप्त किया और वो हमारे मस्तिष्क में एनकोड हो रहा है, मेमोरीज फॉर्म हो रही हैं, जब हम रात को सोते हैं तो वो पैटर्न्स, वो न्यूरॉन्स फिर से फायर करते हैं और इस तरीके से वो मेमोरी कंसोलिडेट हो जाती है, वो जो हमने सीखा वो ज़्यादा सुदृढ़ हो जाता है। तो सीखने में सोने का जो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण जो है वो रोल है। और आज की दुनिया में जब हम टेलीविज़न और, और मोबाइल फ़ोन और व्हाट्सएप वगैरह में हम सभी जो हैं वो वंचित होते जा रहे हैं, नींद से वंचित होते जा रहे हैं, स्लीप डिप्राइव्ड होते जा रहे हैं, तो शायद इसका सीखने पे कहीं बहुत ही नकारात्मक असर भी पड़े, पड़ रहा है हमारे पर। सीखने और भूलने की प्रक्रिया में जो अगली बात समझने वाली है वो है कि हमारी, हमारा मस्तिष्क, मस्तिष्क जो है वो केवल मोटी बात याद रखता है, जिस्ट याद रखता है। आप ये वीडियो देख रहे हैं तो ऐसा नहीं होगा कि बाद में आप इस वीडियो को शब्द बाय शब्द दोहरा पाएंगे। आपको इस वीडियो की दो चार पांच बातें, मोटी-मोटी बातें ही याद रहेंगी, क्योंकि आपका मस्तिष्क ऐसे ही काम करता है, हम सबका मस्तिष्क ऐसे ही काम करता है। इसलिए जब हम नोट टेकिंग की बात करते हैं कि कई स्टूडेंट्स हैं जो कि जब क्लास में नोट्स ले रहे होते हैं तो जो भी टीचर कह रहा होता है हर शब्द को वह लिख रहे होते हैं, उसका कोई फ़ायदा नहीं, उसका कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि आपका दिमाग इस तरीके से काम ही नहीं करता है। इससे ज़्यादा बेटर है जिसको कहते हैं heads up notes taking. Heads up note taking का मतलब है कि जब आप नोट अपनी क्लास में बैठे हैं और नोट्स ले रहे हैं तो अधिकतर टाइम आपकी जो नज़र है वो अपनी टीचर पर होनी चाहिए, जो भी सिखा रहा है उस पर होनी चाहिए, जो वो कह रहा है हर, हर उस शब्द को नहीं नोट करना चाहिए। जब आपकी नज़र ऊपर होती है तो आपकी नज़र ऊपर होनी चाहिए, प्लस आपका उससे एक सक्रिय रूप से एंगेजमेंट, एक्टिव एंगेजमेंट चलना चाहिए, जो हमने पहले वीडियोस में देखा है कि आपको सवाल जवाब करने चाहिए, अपनी पूर्व ज्ञान से उनको जो भी नया सीख रहे हैं उसको जोड़ना चाहिए। तो हम क्योंकि केवल मोटी बात याद रखते हैं तो इसलिए दूसरी बात नोट टेकिंग में क्या है कि न्यूमोनिक्स जिसको कहते हैं उनका भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। न्यूमोनिक्स का मतलब है कि कोई लंबी सी कोई चीज़ आपको याद रखनी थी, आप उसका कोई और शब्द बना लेते हैं। जैसे आपने ट्रिग्नोमेट्री में शायद सुना होगा, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, तो पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले जो है वो एक न्यूमोनिक है जो हमारे को फिर बाद में मदद करता है साइन थीटा कॉस थीटा इन सब के फॉर्मूला याद रखने के लिए। तो एक बात तो यह है कि हमारा दिमाग केवल मोटी बात याद रखता है, जिस्ट याद रखता है, और दूसरा है कि हमारा दिमाग विजुअल चीज़ों को ज़्यादा अच्छा याद रखता है। तो इसकी वजह से क्या है कि जब आप नोट्स ले रहे हो, चाहे आप यूट्यूब वीडियो देखकर खुद से अपने को सिखा रहे हो, तो नोट टेकिंग में एक तो हेड्स अप नोट टेकिंग है, एक्टिव एंगेजमेंट, और दूसरा है जैसे आप माइंड मैपिंग जैसी टेक्निक यूज़ कर सकते हैं। माइंड मैपिंग को हम आगे ज़्यादा गहराई से समझेंगे, पर माइंड मैपिंग में क्या होता है कि आप चित्र बनाते हैं, जैसे फ्लो चार्ट का या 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 आप फ्लो चार्ट भी बना सकते हैं, पर माइंड मैपिंग में चित्र बनता है कि आप एक गोला बनाते हैं जिसमें आप मुख्य बात लिखते हैं और उससे संबंधित फिर जो बाकी बातें हैं उनके और गोले बनाकर उनको केवल मोटी बात वहाँ पर लिखते हैं। जैसे हम यहाँ पे इस वीडियो के लिए कह सकते हैं कि हमने एबिंगहाउस की बात करी, हमने forgetting curve की बात करी, हमने एक्सप्लिसिट लर्निंग की बात करी, हमने बोला कि हिप्पोकैम्पस में होती है, फिर जो है वो कॉर्टिकल रीजन्स में इंफॉर्मेशन एनकोड होती है, और कैसे हमारी जो जो हमारा ब्रेन है वो केवल मोटी बात याद रखता है, जिस्ट याद रखता है और विजुअल याद रखता है। तो इस किस्म के गोला बना के उनके आपस में संबंध बनाना, इसको माइंड मैप कहते हैं और इस किस्म की विजुअल नोट टेकिंग जो है वो ज़्यादा काम आती है। तो अभी तक हमने इस वीडियो श्रृंखला में देखा कि 21वीं सदी में क्यों अनिवार्य हो गया है कि आप सुपर लर्नर बने, और फिर हमने सुपर लर्नर के कुछ मुख्य मानसिक गुणों पर चर्चा करी। अगले वीडियो में हम इन सब चीज़ों को साथ लाते हुए देखते हैं कि आप कैसे इन इस सारी जानकारी का आप एक प्रैक्टिकल यूज़ कर सकते हैं अपनी पढ़ाई में।